जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। अभी हम बात करने वाले हैं पंजाब किंग्स वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में खेला जाएगा आज के शाम का पहला आईपीएल का मुकाबला। इसको लेकर हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे ये अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में आपको जो भी बदलाव दिखेंगे उसका अपडेट सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे आने वाला है। टेलीग्राम चैनल पे जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाना है। सबसे पहले हम बात करेंगे मैच में विनिंग परसेंटेज को लेके। तो हमने इस सीजन में देखा कि पंजाब किंग्स अपने आप को बेहतर से ऊपर रूप में यहाँ पे प्रूव की है और विनिंग चांसेस यहाँ पे इनके ज़्यादा रहने वाले हैं। मेरे अकॉर्डिंग पंजाब किंग्स के विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे 63% के आसपास। वहीं अगर हम बात करेंगे सनराइजर्स हैदराबाद को लेकर तो इनके विनिंग चांसेस यहाँ पे दिखने वाली हैं 37% के आसपास। इनकी जो मिडिल क्रम है वो अब सेटल नजर आ रही है, जहाँ पे आपको दिखेंगे राहुल त्रिपाठी, एडन मार्करम और निकोलस पूरन। बात करेंगे पंजाब किंग्स को लेकर तो इनके टॉप हैवी जो इनके टॉप फोर हैं आपको दिख जाएंगे, जहाँ पे मयंक अग्रवाल, शिखर धवन, फिर आपको दिखेंगे बेरेस्टो और इनके बाद आपको दिख जाएंगे लियम लिविंगस्टन। ये चार के ऊपर टीम के बल्लेबाजी क्रम कंप्लीट डिपेंड करती है। तो अगर यहाँ पे सनराइजर को विन करना है तो कम से कम इनके टॉप के जो चार बल्लेबाज हैं उनमें से दो बल्लेबाज को जल्द से निपटाना पड़ेगा और लिविंगस्टन को ज़्यादा देर मैदान पर टिकने नहीं देना है, क्योंकि लिविंगस्टन फंसते कहाँ पे स्पिन गेंदबाज में और सनराइजर्स हैदराबाद के पास कोई भी क्वालिटी स्पिनर नहीं है। तो मुझे कल लिविंगस्टन का एक स्टॉर्म आते हुए नजर आ रहा है। अब आइए देखते हैं पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है और स्टार्टिंग इलेवन क्या रहेगा दोनों टीम का। ये मैच खेला जाएगा DY Patil sports academy Mumbai में, जो कि मैं आपको बता दूं मुंबई में अभी लगातार आईपीएल के मैचेस चल रहे हैं, जहां पे आपको दिखेंगे एक तो वानखेड़े स्टेडियम, ये आपको प्रॉपर बल्लेबाजी पिच दिखेंगी, फिर आपको दिखेंगे बर्नबॉल स्टेडियम, ये भी बल्लेबाजी मुफीद होती है। लेकिन जब आप बात करोगे DY Patil sports academy Mumbai में तो यहाँ पे आपको दिखेंगे बैलेंस पिच, जहाँ पे आपके पास बल्लेबाजी में भी रन बनेंगे, गेंदबाज की मुफीद रहती है, थोड़ा बहुत स्पिनर के लिए यहाँ पे जान बची रहती है। पॉइंट्स टेबल में बात कर लेंगे तो पंजाब किंग्स आपको दिखने वाले हैं नंबर चार पे, पाँच में से तीन मैच विन की है। वहीं अगर हम बात करेंगे सामने सनराइजर को लेकर तो ये भी पाँच में से तीन मैच विन की है, लेकिन इनके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि बैक टू बैक तीन मैच विन करके आ रही है। इनका पॉइंट्स टेबल में पोजीशन भले ही अभी थोड़ा नीचे दिख रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में अगर इसी तरह का, तरह का परफॉर्मेंस रहा तो आपको जरूर सनराइजर की टीम ऊपर आते नजर आएंगी। अब आइए बात करते हैं प्लेइंग इलेवन इनका क्या रह सकता है कल। यहाँ पे सनराइजर्स हैदराबाद के जो आपको प्लेइंग इलेवन दिखेंगे वो यहाँ पे आपको दिखने वाले हैं। अभिषेक शर्मा ओपन करेंगे केन विलियमसन के साथ, फिर Rahul Tripathi, Aiden Markram, Nicholas Pooran, Shashank Singh, Marco Jansen, J Suchit, Bhuvneshwar Kumar, Umran Malik और टी नटराजन। बात करेंगे यहाँ पे गेंदबाजी में तो आपको दिखेंगे नटराजन, फिर उमरान मलिक, भुवनेश्वर कुमार, सुचित, मार्को जॉनसन, ये पांच प्लस इनको असिस्ट देंगे शशांक सिंह, और अगर बहुत जरूरत पड़ गई तो एडन मार्करम भी एक आध ओवर डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ओपन जो करेंगे वो करेंगे शिखर धवन, और मार्करम जब भी डालेंगे वो धवन के पास ही डालेंगे। इसका मतलब ये कि लेफ्ट हैंडर के सामने ही वो एक आध ओवर डालेंगे भी।
पंजाब किंग्स को लेकर बात कर लेंगे तो मयंक अग्रवाल दिखेंगे, Shikhar Dhawan, Jonny Bairstow, Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Shahrukh Khan, Odean Smith, Kagiso Rabada, Rahul Chahar, Vaibhav Arora और अर्शदीप सिंह। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लेंगे तो यहाँ पे डेथ बॉलिंग आपको दिखने वाले हैं अर्शदीप सिंह, कगिसो रबाडा और ओडियन स्मिथ। बात करेंगे सनराइजर्स हैदराबाद को लेकर तो यहाँ पे आपको दिखने वाले हैं भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन। कभी कभार आपको दिख सकते हैं यहाँ पे मार्को जेंसन भी सत्रह से बीस में एक ओवर डालते हुए। अब देखिए यहाँ पे पंजाब किंग्स के पास जो गेंदबाज लाइनअप में गेंदबाजी करेंगे वो है अर्शदीप सिंह पाँच चार, वैभव अरोड़ा, राहुल चहर, कगिसो रबाडा, ये चारों मिलकर अप्रॉक्सीमेट सोलह ओवर डालेंगे। रेस्ट जो चार ओवर हैं वो डालेंगे ओडियन स्मिथ, प्लस जरूरत पड़ी तो लियाम लिविंगस्टन भी एक या दो ओवर डाल सकते हैं। अब आइए हम देखते हैं कुछ बड़े स्टैट्स को। बड़े स्टैट्स में ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेंगे मयंक अग्रवाल नौ मैच में दो सौ आठ रन के लास्ट के नौ मैच में, और तेईस पॉइंट ग्यारह का बैटिंग एवरेज है सिर्फ, इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। प्लस पॉइंट इनके पास क्या आता है कि अपने आप को कैचिंग पोजीशन पर रखते हैं, जहां से अगर मान लो ये पच्चीस तीस भी करके देंगे तो आपको एक या दो कैच दे सकते हैं। बैटिंग स्ट्राइक रेट जो है वो एक सौ तीस के आसपास का है। शिखर धवन पांच मैच एक सौ संतानवे रन, चालीस का बैटिंग एवरेज, एक सौ तैंतीस का स्ट्राइक रेट। केन विलियमसन नौ मैच में दो सौ तैंतालीस रन, तीस पॉइंट अड़तीस का बैटिंग एवरेज है, स्ट्राइक रेट एक सौ सात का है। स्ट्राइक रेट ध्यान से देखिएगा, धवन का भी एक सौ तैंतीस के आसपास है और यहाँ पे मयंक अग्रवाल का एक सौ तीस के आसपास है। अब शेख शर्मा को लेकर बात कर लेंगे, लास्ट के दस मैच में दो सौ तैंतीस रन के पच्चीस पॉइंट नवासी का बैटिंग एवरेज है और स्ट्राइक रेट एक सौ पच्चीस का है। बात करेंगे राहुल चहर का बॉलिंग में तो इन्होंने लास्ट के छह मैच में आठ विकेट लिए हैं, सात पॉइंट सत्रह का इकोनॉमी है और प्रत्येक अठारहवां बॉल में जाके इनको विकेट मिलता है। अर्शदीप सिंह इस सीजन उतने बेटर परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं, लेकिन आप इनसे हमेशा एक विकेट टेकिंग एबिलिटी का उम्मीद रख सकते हो। अच्छे गेंदबाज हैं, विकेट टेकर गेंदबाज हैं। दस मैच में आठ विकेट लिए, लास्ट के दस मैच में आठ पॉइंट बाईस का इकोनॉमी है, प्रत्येक सत्ताईसवां बॉल में जाकर इनको विकेट मिलता है। सेम टीम नटराजन के साथ ये एक बिल्कुल इनके विपरीत चल रहे हैं सीजन में, पांच मैच में ग्यारह विकेट है, आठ पॉइंट यहाँ पे पचास का इकोनॉमी है और दस पॉइंट नब्बे का स्ट्राइक रेट है। इसका मतलब समझिए प्रत्येक ग्यारहवें बॉल में जाके नटराजन को विकेट मिल जाता है। भुवनेश्वर कुमार लास्ट के नौ मैच में सात विकेट है इनके पास। इनके पास अगर बात करेंगे इकोनॉमी को लेकर तो साढ़े सात का है और ये विकेट टेकर गेंदबाजी सीजन नहीं है, अप्रॉक्सीमेट इकतीसवां बॉल में जाके इनको विकेट मिलता है। लेकिन इनके पास और अर्शदीप सिंह के पास एक प्लस पॉइंट क्या है कि ये दोनों सोलह से लेकर बीस के बीच में आपको दो ओवर डालते दिखेंगे, जहां पे विकेट गिरने के चांसेस अच्छे खासे होते हैं। इस बात को आपको ध्यान में लेके चलना है। अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के प्रीवियस बैटल को लेकर तो यहाँ पे आपको दिखेंगे कि लास्ट मैच में पंजाब किंग्स विन किए, उससे पहले सनराइजर, फिर किंग्स, फिर सनराइजर, फिर सनराइजर। लेकिन मैं इस स्टैट्स को उतना ज़्यादा तवज्जो नहीं दूंगा क्योंकि टीम उस टाइम बिल्कुल आपको विपरीत दिखेंगी अभी के तुलना में। तो आइए देखते हैं दोनों टीम ने लास्ट मैच में कैसा परफॉर्मेंस किया है। अगर हम देखेंगे पंजाब किंग्स का लास्ट मैच तो उनका सामना हुआ था मुंबई इंडियंस के साथ, जहां पे मुंबई को ये फैंटी लगा दिए थे। पहले बल्लेबाजी करते हुए पंजाब खड़ा किए थे बोर्ड पे एक सौ अंठानवे रन, जहां पे मयंक अग्रवाल 52 किए थे। इसके अलावा शिखर धवन 70 रन, बेरेस्टो 12, ध्यान से देखिएगा इस बात को। इससे पहले मैच में बेरेस्टो भी किए हुए थे विकेट कीपिंग और इस मैच में जितेश शर्मा किए हुए थे विकेट कीपिंग।
फिर लिविंगस्टन दो, जीतेश शर्मा तीस रन, हार्ड हिटिंग बल्लेबाजी करते हैं, तगड़े पिक है और अनिल कुंबले का ये खोज है। शाहरुख खान पंद्रह, ओडियन स्मिथ किए हुए थे एक रन। अगर हम बात करेंगे वहीं गेंदबाजी में तो आपको दिखेंगे वैभव अरोरा चार ओवर तैंतालीस रन एक विकेट, रवाडा चार ओवर उनतीस रन दो विकेट, अर्शदीप सिंह चार ओवर उनतीस run zero wicket, Odean Smith तीन ओवर तीस रन चार विकेट और इन्होंने लास्ट ओवर में आके तीन विकेट लिया हुआ था, इस बात को ध्यान रखिएगा। लिविंगस्टन एक में ग्यारह, राहुल चार, चार ओवर चौवालीस run zero wicket. Death bowling को लेकर मैं फिर से रिपीट कर दूं, आपको दिखेंगे रवाडा, अर्शदीप सिंह और कभी कभार आपको ओडियन स्मिथ का भी एक आध ओवर देखने को मिल सकता है। बात करेंगे सामने जो टीम रहने वाली है कौन सी, सनराइजर हैदराबाद। उनका लास्ट मैच हुआ था कोलकाता नाइट राइडर के साथ, जहां पे आराम से कोलकाता की टीम को सनराइजर ने फेंटी लगा दी थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता को 175 पे रोक देते, जहां गेंदबाजी में भुवनेश्वर कुमार ने डाले थे चार ओवर सैंतीस रन एक विकेट मिला था। मार्को जेनसन चार ओवर छब्बीस रन एक विकेट इनको भी मिला था। नटराजन चार ओवर सैंतीस रन तीन विकेट। उमरान मलिक बहुत स्पेशल गेंदबाजी किए हुए थे और रसेल को बिल्कुल रन करने नहीं देते थे। आप लोग मिनी जेल जेल में जरूर ध्यान रखिएगा। चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, शशांक एक ओवर दस रन, सुचित तीन ओवर बत्तीस रन एक विकेट। यहाँ पे डेथ में मैं फिर से रिपीट कर दूं, भुवनेश्वर तीन नटराजन दिखेंगे, असिस्ट करेंगे मार्को जॉनसन। बात करेंगे बल्लेबाजी में अभिषेक शर्मा तीन किए हुए थे, विलियमसन सत्रह किए हुए थे, त्रिपाठी के बल्ले से इकहत्तर आया था, सैंतीस बॉल में चार चौका छह छक्का। मार्करम 68 किए हुए थे, 36 बॉल में छह चौका चार छक्का। पूरन भाई साहब ने पांच किया हुआ था। अब देखिए मार्करम का कभी कभार पोजीशन नीचे जा सकता है एक और पूरन ऊपर आ सकते हैं अगर मान लो ये पहले गेंदबाजी करते हैं और बारहवां तेरहवां ओवर तक जो है इनका विकेट ना गिरे त्रिपाठी, तो ये प्रमोशन कर देते हैं निकोलस पूरन को। इस बात को आपको ध्यान में रखने हैं। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। सबसे पहले हम बात करेंगे गिव अवे को लेके, तो आपको बिल्कुल पाँच हज़ार रुपीज़ का फ्री गिव अवे दिख जाएगा। कहाँ पे सबसे बड़ी यहाँ पे आपको कंटेस्ट भी नंबर ऑफ स्पोर्ट्स जो है आपको हम दिखेंगे और पाँच हज़ार रुपीज़ का गिव अवे दिखेंगे। और मैंने क्यों बोला सबसे बड़ी बात है, यहाँ पे आपको लीडर बोर्ड का सेकेंड फेज कल से स्टार्ट हुआ यहाँ पे, तो लीडर बोर्ड कंटेस्ट आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ पे आपको थर्टी सिक्स रुपीज़ लगेंगे और ट्वेंटी सेवन रुपीज़ लगेंगे। यहाँ पे आपको लीडर बोर्ड में जाए वो अगर आप एक पे आते हो तो एक लाख रुपीज़ मिलेंगे, दो पे आप आते हो तो पचास हज़ार रुपीज़ मिलेंगे। सिंपल रहता है, सोलह मई से लेके और सोलह अप्रैल से लेके पाँच मई तक ये चलेगा। और फर्स्ट जो लीडर बोर्ड चला था वहाँ पे three seven nine twenty twenty one ऐसे करके टॉप रैंक में हमारे जो टॉप फिफ्टी में लगभग से ट्वेंटी सेवन मेंबर्स मेरे ही थे, अपनी फैमिली से थे। तो यह उम्मीद करेंगे कि टॉप वन टू थ्री में मुझे एक या दो मेंबर्स चाहिए। मुझे उम्मीद है कि पीआर फैमिली जो टारगेट करके लीडर बोर्ड लीग को खेलेगा वो आराम से अचीव कर लेगा। एक तो सिंपल सी बात है, अगर आपने थर्टी सिक्स रुपीज़ और ट्वेंटी सेवन रुपीज़ लगाया और मान के चलो कि आप सबसे नीचे भी आते हो तो फोर्टी एट रुपीज़ तो आप लेके चले जाओगे, सेफ टीम से खेलोगे फोर्टी एट रुपीज़ लेके चले जाओगे। यहाँ पे देखिए आप, एक तो आपको यहाँ पे फाइव परसेंट बोनस भी हो जाएगा और इन केस अगर ये लीग मान लो यहीं तक फुल होता है, ठीक है ना, जो कि सात हज़ार स्पोर्ट्स है, बारह सौ स्पोर्ट्स हैं, अगर मान लो यहाँ पे ग्यारह सौ स्पोर्ट्स ही फुल होता है या फिर हज़ार स्पोर्ट्स ही फुल होता है, तो ये कैंसिल नहीं होगा, सबसे बड़ी बात यही है। और कंप्लीट आपको फुल प्राइस मिलने वाली है। यहाँ पे देखिए बोनस आपको आठ परसेंट यूज हो रहा है, तो पंद्रह टीम से आपको यहाँ पे खेल सकते हो। तो मैं बोलूँगा कि लीडर बोर्ड को जरूर टारगेट कीजिए, पैसा का पैसा तो आएगा ही। यहाँ पे भी आप प्रॉफिट लेके जाओगे अच्छा खासा रैंक ला के, और साथ में आप लीडर बोर्ड वाले में भी अच्छे खासे रैंक ला लोगे। और गिव अवे तो आपको ज्वाइन कर ही लेने। नीचे आपको दिखेंगे अच्छे खासे कंटेस्ट, वो भी कम प्राइस में, जैसे कि आप देख लीजिए ये आपको दिख रहे हैं इक्यावन सौ संतानवे में, जो कि सभी एप्लीकेशन ऑलमोस्ट ले रहे हैं सत्तावन सौ पचास रुपीज़। नाम मैं नहीं बोलूँगा। नीचे आ जाइए, आप लोगों को ये कंटेस्ट दिखेगा बहुत जगह पर अड़तीस सौ पचास में ये ले रहे हैं आपसे चौंतीस सौ छियानवे रुपीज़, पैंतीस सौ रुपीज़ भी नहीं ले रहे हैं। तो इन सब जगह पर जाके खेलिए, ये आपको पड़ जाएगा ग्यारह सौ पचास में, ये ले रहे हैं सिर्फ एक हज़ार सतहत्तर रुपीज़, वहाँ भी आपको चार परसेंट बोनस दे रहे हैं। तो आप लोग ज़रूर जाके यहाँ पे खेल सकते हो। अब आइए हम बात करते हैं मैं टीम्स को लेके। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे विकेट के पीछे, तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, जॉनी बेयरस्टो, फिर जितेश शर्मा और निकोलस पूरन। अगर आप जाना चाहते हो निकोलस पूरन के साथ तो जा सकते हो, जो कि आपको बैटिंग प्लस विकेट कीपिंग दोनों से पॉइंट देंगे। लेकिन मैं इनके जगह पे इस मैच में प्रेफरेंस करूंगा जॉनी बेयरस्टो को। रीजन क्या कि निकोलस पूरन मुझे लगता है कि जब बल्लेबाजी करने आएंगे उस टाइम आपको गेंदबाजी करते नहीं दिखेंगे। राहुल चहर प्लस कगिसो रबाडा, कभी आसान नहीं होगा इनके लिए रन करना, लेकिन पूरन ऐसे बल्लेबाज हैं अपने दिन कुछ भी कर सकते हैं, इनका नाम ही काफ़ी है। कहते हैं ना कि प्लस ये विकेट पीछे से भी पॉइंट देंगे। लेकिन जॉनी बेयरस्टो आपको शायद विकेट कीपिंग करते नजर ना आए, विकेट का पीछे जाए आपको दिखेंगे Jitesh Sharma, most of the chances हैं। फिलहाल के लिए मैंने जॉनी बेयरस्टो को अपनी टीम में लिया हुआ है। बैटिंग में बात करेंगे राहुल त्रिपाठी, केन विलियमसन, मयंक अग्रवाल, शिखर धवन, ये चार को मैंने लिया हुआ है। आप चाहो तो एडन मार्करम को ट्राई कर सकते हो। अगर सनराइजर की टीम पहले बल्लेबाजी करेंगी तो हो सकता है मैं मार्करम के साथ आपको जाते नजर आ जाऊं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखने वाले लिविंगस्टन, उसको मैंने ट्राई कर लिया। इसके अलावा यहाँ पे वाशिंगटन सुंदर कुछ टाइम तक आपको खेलते नहीं दिखेंगे, इनके कोच ने स्टेटमेंट दिया हुआ है। इसके अलावा आपको दिखेंगे ओडियन स्मिथ, जरूर आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो, विकेट टेकर गेंदबाज हैं प्लस हार्ड हिटर बल्लेबाज भी हैं। मैं अपने फाइनल टीम में हो सकता है ओडियन स्मिथ को ट्राई करता आपको नजर आ जाऊं। इसके अलावा नीचे आ जाइएगा तो आपको दिखेंगे यहाँ पे Abhishek Sharma, mini GL GL में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग से दूरी बनाकर चलिएगा। बाकी शशांक सिंह को लेके मैं नहीं बोलूंगा कि यहाँ पे जीएल में भी इनको ट्राई कीजिए। बॉलिंग में बात करेंगे तो यहाँ पे सबसे सेफ चॉइस है टी नटराजन, राहुल चहर, कगिसो रबाडा, ये तीन आपके पास होना ही चाहिए, कुछ भी हो जाए। बस दिक्कत यही है कि राहुल चहर को आप उस कंडीशन में ड्रॉप कर सकते हो जब ये सेकेंड गेंदबाजी करें, क्योंकि सेकेंड गेंदबाजी के टाइम पे आ, मैं मानता हूं कि निकोलस पूरन फंसते हैं इनके अगेंस्ट, लेकिन एडन मार्करम, त्रिपाठी स्पिन अच्छे खेल जाते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पे एक थोड़ा सा गैम्बल खेला है अर्शदीप सिंह को लेके। मैं इस मैच में अपनी टीम में अर्शदीप सिंह को बैक कर रहा हूँ। अब जो मेरा लास्ट पिक होगा, अगर यहाँ से सनराइजर की टीम की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं भुवनेश्वर कुमार को बैक करूंगा, अदरवाइज मैं चला जाऊंगा यहाँ से या तो मार्करम या फिर निकोलस पूरन के साथ। फिलहाल के लिए मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है भुवनेश्वर कुमार को। अब टीम प्रीव्यू देख लीजिए मेरा, तो मैंने विकेट के पीछे लिए जॉनी बेयरस्टो को, बैटिंग में शिखर धवन, मयंक अग्रवाल, केन विलियमसन और राहुल त्रिपाठी को लिया हुआ है। फिर बात करेंगे यहाँ पे ऑलराउंडर में तो मैंने सिर्फ लियाम लिविंगस्टन को लिया हुआ है। बात करेंगे बॉलिंग में कगिसो रबाडा, राहुल चहर, नटराजन, अर्शदीप सिंह और भुवनेश्वर कुमार को मैंने जगह दिया हुआ है।
सबसे बड़ी बात आती है कैप्टन बीसी को लेके, तो कैप्टन बीसी बैटिंग मुफीद पिच दिखने वाले हैं, तो आप लोग यहाँ पे शिखर धवन को दे सकते हो या फिर आप लोग यहाँ से केन विलियमसन को दे सकते हो। बिल्कुल सेफ कैप्टन बीसी के प्लेयर आपको दिखेंगे धवन प्लस केन विलियमसन। मैंने जिसको कैप्टन दिया हुआ है उनका नाम है none other than Kagiso Rabada. मैंने फिलहाल इनको कैप्टन दिया हुआ है और वीसी मैंने यहाँ से लियाम लिविंगस्टन को दिया हुआ है। अगर मुझे लगेगा कि मुझे फाइनल टीम में चेंजेस करना चाहिए तो मैं आपको जरूर उसका अपडेट टेलीग्राम पे दे दूंगा। देखिए रबाडा आपको दस पाँच रन बैटिंग से भी देंगे, प्लस ये आपको विकेट लेंगे ही। ऐसे गेंदबाज हैं कि ये आपको बाउंसी पिच पे विकेट लेके देंगे। लिविंगस्टन मैंने इसको इसलिए प्रीफर किया हुआ है क्योंकि मुझे लगता है यहाँ पे कि ये सिक्स्थ बॉलर का भी काम करेगा, प्लस सनराइजर के पास कोई अच्छे तगड़े स्पिनर नहीं है तो लिविंगस्टन कूटने का काम कर सकता है कल के मैच में। इस वजह से मैंने इसको बीसी दिया हुआ है। प्लस ये कैचिंग पोजीशन पे भी रहता है तो आपको कैच से भी एक आध पॉइंट निकाल के में से एक आध कैच लेके दे सकता है। तो फिलहाल मेरा यही टीम है सभी एप्लीकेशन पे। कुबेरा का डियो पिक्स, क्विंटो पिक्स मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। एक्सचेंज 22 का बाईस सेल मल्टीवेगर का पिक्स मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा कर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और हमारा वीडियो में जो लाइक का टारगेट है वो वन के का है, एक हज़ार लाइक का टारगेट। मैं उम्मीद करूँगा कि ये आप लोग जरूर अचीव करवा दोगे।